हरे कृष्णा। महालक्ष्मी माँ हमारी इच्छा क्या है वो बिना कहे ही जानती हैं। जब महालक्ष्मी माँ की कृपा होती है तो सब कारज संभव और संपन्न हो जाते हैं। मन घबराता नहीं है। श्री महालक्ष्मी भगवान की प्रेयसी हैं और उन्हें मनोखनी के रूप में भी माना जाता है। मनोखनी का अर्थ है जो किसी के मन की बात जान लें। श्री महालक्ष्मी माँ की भांति हमारे मन की बात जान लेती हैं, एक माँ की तरह। अन्न हमारे तन को जानता है और ईश्वर हमारे मन को। तीनों लोकों में कृपा बरसाने वाली महालक्ष्मी माँ ही हैं। वह हमारी इच्छाओं को भगवान के समीप रखती हैं और दाती की तरह कृपा बरसाती हैं। अगर हम सोचें कि श्री महालक्ष्मी को अपने मनोखनी होने पर गर्व है तो ऐसा नहीं है। उनको भगवान के हृदय में बसने का गर्व है। भगवान ने उनको अपने हृदय में बसा रखा है। मैं दुल्हन की तरह सज धज कर प्रभु के साथ उनके रथ पर बैठी हूँ। भगवान की सेवा करने की इच्छा लिए। भगवान वो हैं जिन्होंने सारे राक्षसों का वध कर दिया है। ऐसा गीत गाते हुए श्री महालक्ष्मी मग्न रहती हैं। भगवान ने महालक्ष्मी को हृदय में बसाकर हम बुद्ध जीवों को भी समझाने की कोशिश की है कि स्त्री पूजनीय है, लक्ष्मी का रूप है। स्त्री का कभी भी अपमान नहीं करना चाहिए। श्री महालक्ष्मी हमारे मन की बात जान लेती हैं। आइए अपने मन को शुद्ध इच्छाओं से भर दें, भक्ति से भर दें, माँ लक्ष्मी से कृपा मांगें। जहाँ श्री महालक्ष्मी है वहीं नारायण भी हैं, वो दोनों साथ ही हैं। महालक्ष्मी नमः। सर्वं श्री कृष्ण अर्पणम।